नवास्कार दोस्तों रीड की हटी के TB से जुड़े हुए चार सबसे कॉमन सवाल और उसके जवात सब से पहले तो रेड की हटी के TB जो होता है वो कैसे होता है हमारी सांस में से हमारी ब्रेफ में से TB के बेक्टेरियू जाते हैं वह सबसे पहले ब्लड में जाते हो और ब्लड वेसल से वह हमारी रीड की हड़ी में पहुंचते हैं वहां ग्रेजुवली पस बनना शुरू होता है और हमें टीबी के सिम्टम लाना शुरू होते हैं दूसरा रीड की हड़ी के टीबी के सिम्टम्स क्या होते हैं सबसे पहले तो किसी भी मरीश को अगर ale ENFT जाता है तो पेर में शुरू हो जाते हैं पहर में जैसे ही सिंटम्स आते हैं, दोनों पहर में भारीपन होता है, कमजोर यानी शुरू होती है और जुन-जुनी होनी चलने में दिक्कत होनी यह सब सिंटम्स शुरू हो जाते हैं तीसरा क्रूशन की रीड की हट्डी के लिए कौन से रिपोर्ट कराया जाते हैं, सबसे अच्छा रिपोर्ट जो है, वो है एमराई, एमराई करने सामा पता चल जाता है कि exactly कौन सी जना इंफेक्शन है, कौन सी हट्डी जो है उसमें पस बना है या फिर हट्डी के नीचे जो इसकी ट्रीटमेंट क्या होती है इसकी ट्रीटमेंट क्यों होती है, इसकी ट्रीटमेंट 99 परसियों में सिर्फ दवाई होती, ड्र्वाई डेफिनेटल से जो zwischen 15 अट बिदेक्शन मैं क सिर्फ एक जन मतलब सौम ऐसे कोई एक दो जन ही होते हैं जिनको ऑप्रेशन के जरूरत पढ़ सकती है जैसे कि जिन भी मरीज में दवाई से जरा भी फरक नहीं पढ़ रहा है डेट दो महीना हो गया है लेकिन दर्द वैसा का वैसा ही है या फिर बढ़ रहा है दूसरा कि पैर में कमजोरी आ गई है पैर में लकवे जैसे फिलिंग आ गई है और तीसरा कि पस बहुत बढ़ गया है अड़ी इतनी गल चुकी है कि MRI में ऐसा दिख रहा है कि अड़ी तूट जाएगी और नस के उपर दबाव बढ़ जाएगी ये तीन ही कंडिशन ऐसी है ज